यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ नमस्कार आप देख रहे हैं खबरे अभी तक और मैं हूँ आपके साथ शीनम शर्मा खबरों का रुख करेंगे प्रधान मंतरी नरेंज मोदी अपने तीन देशों की यात्रा पर पहले दिन स्वीडन पहुँचे जहाँ पर एरपोर्ट पर उनकी अगवाई स्वीडिश प्रधान मंतरी स्टेफन लॉफवेन ने की पीम मोदी स्टॉक होम में भारतिय समुदाय के लोगों से मिले ये 30 सालों में पहला मौका है जब कोई भारतिय प्रधान मंतरी स्वीडन गया हो इससे पहले पूर्व प्रधान मंतरी राजीव गांधी सन 1988 में स्वीडन पहुँचे थे स्टॉक होम में आज दोनों देशों के पीम कई मुद्दों पर बातचीत करेंगे उसके बाद मोदी कॉमनवेल्ट समिट में हिस्सा लेने के लिए रात को ही लंडन पहुचेंगे तो स्वीडन पहुचने पर पीम नरेंद्र मोदी का जोरदार स्वागत हुआ प्रोटोकॉल तोड़कर प्रधान मंत्री स्टेफन लॉफवेन ने गर्म जोशी से उनका स्वागत किया आपको बता दे कि तीन देशों की यात्रा पर पीम नरेंद्र मोदी पहुचे और पांच दिनों की विशेश यात्रा पर पीम नरेंद्र मोदी रवाना हो चुके थे सोमवार को देरात पहले पढ़ा वो स्वीजन पहुच गए है और वहाँ पर स्वीजन के पीम ने गर्म जोशी के साथ वहाँ पर पीम मोदी का स्वागत किया और प्रधान मंत्री मोदी इस यात्रा पर व्यापार और निवेश सहीत कई महतोपूर चेत्रों में दूई बक् लगते हैं और प्रधान मंत्री 16 अप्याल की देरात स्टॉक कम पहुंचे और यहां पर उन्होंने भारती समुदाए के लोगों से मुलाकात भी की है प्रधान मंत्याओ यहां जहां प्रास्ट।